हेलो फ्रेंड्स तो आज मैं आपके लेके आई हूं सूजी के हेलोवे की रैस्पी वैसे तो हम में यह कंजया नॉमी पूसते हैं तब बनाने चाहिए बटाग मेरे घर नहीं करने ही आई है तो मैं इसमें बनाऊंगी कि जब नहीं कोई नहीं बरतल लेना होता है हमें तो उसम का बना हुआ गी है तो आज हम इसे ही बनाएंगे तो चलिए स्टाट करते हैं तो देखिए मैंने यहां पर ग्यास को ओन कर दिया है कड़ाई गरव हो गई है इसमें हम दो बड़ा करना गी डालेंगे यहां पर गरव हो चुगा है और इसमें हम सूजी को करेंगे करेंगे तो जब तक हमारी सूजी यहां पर प्राई हो रही है मैंने यहां पर पानी लिया है और पानी आपको इसे साब से रखना है जैसे आपने एक कप सूजी ली है तो आपको तीन से तीन यह चार कप पानी रखना है जैसे कोई मतलब हलूआ बिल्कुल वैसा मतलब पतल कि इतना अच्छा कलर आएगा उतना ही हलुआ ज्यादा टेस्टी बनेगा तो देखे फ्रेंड्स सूजीब उनके तब लिकुल तैयार है बहुत अच्छा कलर आया है मैं बस इतना इतना ही भूजूंगे से और अब हम डालेंगे इसमें ठीवी तो यह मैंने तीन से चार चंबत चीनी लिए है तो यहां पर मैं यह पानी गरम किया हुआ डालेंगे इसको हमें तब तक चलाना है जब तक इसमें जो हलके इसकी जो गाठे से पड़ी है वह गुलना जाए देखे पिशकुल खताव होते जाए उसको मैं चलाते रहना है और अब इसमें च्छोड़ा सा फूट कलर डालेंगे यह यहलो कलर डालेंगे हम हमने एक से दो चुटकी बिल्कु कलर लिया है इसमें पुड़ा सा पानी डालेंगे अच्छे से घूल लेंगे इसको और अब इसमें डाल डेंगे अब इसमें बहुत सारी कसर वागी है तो इसमें हम डालेंगे घी घर का बना हुआ गी है तो इरुकसान बिल्कुल नहीं करता हम लोग तो यही खाते हैं अब देखिए घी डालेंगे बाद यह और भी कितने टेस्टी लग रहा है तेक हो लिए बडाम और काजू डालेंगे थोड़े से बचाते रखेंगे गार्निपिन के लिए तो देखिए प्रेंट्स हलुआ बनती हमारा यहां पर तेयार है और हम इसको टेस्ट करेंगे हुआ हुआ सक्टना 좋다 बगधे समय देफिग गलाया मेंज हमारा है बड़े दोिए गचरी वर भी टवरेा है